क्योंकि हमारे पास आपको ये बताने के लिए पर्याप्त विज्ञान मौजूद है कि अगर मिट्टी में जैविक सामग्री तीन प्रतिशत हो तो उस भोजन में और कौन से सूक्ष्म पोषक तत्व होंगे, उनके क्या स्वास्थ्य लाभ होंगे।
We have enough science to tell you that if the organic content in the soil is three percent, what are the micronutrients and what are the health benefits
ऐसा न होने की सिर्फ़ एक ही वजह है, एक ही दिशा में संकल्प के साथ काम करने में कमी।
lack of singular direction.
यही वो चीज़ है जिसे मैं आइवरी कोस्ट में COP 15 कार्यक्रम में सामने रखना चाहूँगा।
That is what I would like uh,
हर देश, चाहे वो अमीर हो या गरीब, ऐसा कर सकता है और ऐसा करना ही चाहिए।
सद्गुरु मिट्टी को रेत बनने से रोकने वाले संगठन यूएनसीसीडी के सम्मेलन के पंद्रहवें सत्र में आपके हिस्सा लेने की उम्मीद है। ये सम्मेलन 19 से 20 मई तक पश्चिम अफ्रीका के कोटे डी आइवर में अबिदजान में आयोजित किया जाएगा। विश्व के लीडर्स, मंत्री, सामाजिक संगठन, विशेषज्ञ, पूरी दुनिया के लोग भूमि और मिट्टी के बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हजारों की संख्या में अबिदजान जाएँगे और हम इस सम्मेलन में आपके हिस्सा लेने का इंतजार कर रहे हैं। मेरा मानना है कि आबिदजान उन शहरों में से एक है जहां आप उन सौ दिनों के दौरान जाने वाले हैं। आबिदजान में ऐसे संगठनों के सम्मेलन से आप क्या उम्मीद करते हैं और आप वहां क्या हासिल करने की आशा करते हैं?
पहली चीज़ ये कि मैं आपसे और यूएनसीसीडी में सभी से अनुरोध करूँगा कि आप किसी तरह ज़्यादा फोकस ऊपरी मिट्टी पर ले आएँ।
To in some way focus more soil.
दूसरी चिंताएँ भी हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप उन्हें छोड़ दें, पर सरल नीतियों की बात हो तो हमें ध्यान इस पर लाना होगा।
But in terms of simple policy, this… this is what I would like to appeal to these one hundred
यूरोपीय संघ के साथ साथ इन एक सौ सत्तानवे देशों से मैं यही अपील करना चाहता हूँ कि उदाहरण स्थापित करने के लिए यह एक महत्वपूर्ण कदम है।
uh, including the European apart from setting an example. An important thing is that there must be an incentive for a farmer to raise content.
एक महत्वपूर्ण बात यह है कि किसान को खेत में जैविक या ऑर्गेनिक सामग्री बढ़ाने के लिए प्रोत्साहन मिलना चाहिए।
Right now, there are various products which are considered organic.
अभी ऐसे कई प्रोडक्ट हैं जिन्हें ऑर्गेनिक या जैविक माना जाता है, तो दूसरे उत्पाद क्या हैं?
What are the other products? They are definitely not inorganic.
वो पक्का जैविक नहीं है, हम ये जानते हैं।
So, if we change level itself, that it is a certain percentage of organic content, for example, right now, Northern Europe has one point four eight percent.
तो अगर हम इसका स्तर ही बदल दें, यानी कि खेतों में ऑर्गेनिक सामग्री का एक निश्चित प्रतिशत हो, उदाहरण के लिए अभी इस समय उत्तरी यूरोप में ये एक दशमलव चार आठ प्रतिशत है।
If Northern Europe offers this incentive to the farmer to raise it to three percent organic content, it's very easy to test the organic content of the soil, it can be done on the field, you don't need a lab for that.
अगर उत्तरी यूरोप किसानों को ये प्रोत्साहन दे कि अगर वो इसे तीन प्रतिशत तक बढ़ा दें, मिट्टी की ऑर्गेनिक सामग्री को टेस्ट करना बहुत आसान है। टेस्ट खेत में किया जा सकता है, आपको लैब जाने की जरूरत नहीं है। अब अगर ये हो गया तो ये प्रोडक्ट मिट्टी में जैविक सामग्री का स्तर तीन प्रतिशत तक बढ़ा देने पर, तीन प्रतिशत सबसे बढ़िया नहीं है, तीन प्रतिशत तो माइक्रोब्स को बस जिंदा रख पाने का भोजन है, पर कम से कम इतना तो होने दें, क्योंकि वो कम से कम जिंदा तो रहेंगे, उसके नीचे तो वो मर रहे हैं और मिट्टी रेत बन रही है, यानी कि सूक्ष्म जीवों को भूखा मारा जा रहा है, इसका यही मतलब है।
So if that is done, this product, by converting the land into three percent organic content, three percent is not the best thing. Three percent is starvation diet for the microbial life. But at least let that much happen because at least they stay alive. Below that, they are dying and desertification is happening means microbial life is starved to death. That's what it means.
तो कम से कम उन्हें जीवित रखें और जैसे जैसे ये बढ़ता जाए आप उत्पाद को उसकी जैविक सामग्री के अनुसार लेबल करें।
So at least keep them alive and as it raises, you label the product according to its organic content. In the meanwhile, businesses and industry can jump in and see that the farmer gets credit.
इसी दौरान व्यवसाय और उद्योग इसमें जुड़ जाएं और ये तय करें कि किसान को जैविक उपज का फायदा मिले।
यह बहुत महत्वपूर्ण है कि हम खेती से मिलने वाली कमाई को बढ़ाएँ, नहीं तो अगले 20-30 सालों में कोई खेती नहीं करेगा।
It's very important we enhance the remunerative aspect of farming, otherwise nobody will be farming in another twenty-five, thirty years' time.
तो एक और बात यह है कि उत्पाद को बाजार में अलग अलग स्थान मिलेंगे, तीन प्रतिशत, चार प्रतिशत या पांच प्रतिशत, क्योंकि हमारे पास आपको ये बताने के लिए पर्याप्त विज्ञान मौजूद है कि अगर मिट्टी में तीन प्रतिशत जैविक सामग्री हो तो उस भोजन में कौन से अतिरिक्त सूक्ष्म पोषक तत्व मौजूद होंगे और उनके स्वास्थ्य लाभ क्या होंगे, वो भोजन किस तरह से रोगों को दूर करेगा।
So another thing is the product will find different uh, ladders in the marketplace, three percent, four percent, five percent, because we have enough science to tell you that if the organic content in the soil is three percent, what are the extra micronutrients which are present in that food and what are the health benefits, what are the preventive health benefits, all this is well established.
ये सारी चीजों को अच्छे से साबित किया जा चुका है।
We just need to integrate this and establish a roadmap that the world moves towards a minimum three to six percent organic content in the next eight to twelve years' time.
हमें बस इन चीजों को आपस में जोड़कर एक रोडमैप स्थापित करना होगा ताकि पूरी दुनिया अगले आठ से बारह सालों में कम से कम तीन से छह प्रतिशत कार्बनिक सामग्री की ओर बढ़े।
It is very much doable because just if you bring cover crops in summer, or winters, according to the nature of one's climate, just a cover crop and plow it back into the land.
ये बिल्कुल किया जा सकता है, क्योंकि अगर आप बस कवर क्रॉप लगा दें, गर्मी या जाड़े में जैसा भी जहां की जलवायु हो, बस जमीन को ढक कर रखने वाली फसलें लगाएं और जोत कर वापस ले आएं।
If you do this, within six to eight years, most lands will reach three percent minimum.
अगर आपने ऐसा किया तो छह से आठ सालों में ज्यादातर जमीन तीन प्रतिशत जैविक कंटेंट पर होगी कम से कम। तो यह असंभव नहीं है, न ही इसमें बहुत ज्यादा पैसा लगेगा।
So, it is not doable, nor does it take enormous amount of money, it is only a question of single point of direction and commitment.
यह केवल एक ही दिशा में काम करने और कमिटमेंट का सवाल है। भारत में हमने ये पाया है कि जमीन को ढकने की कवर क्रॉप को लगाने के लिए अगर सरकार को बीज डालने के लिए सब्सिडी देनी हो, जिससे किसान कोई फसल नहीं लेंगे, जिसे सिर्फ खाद के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा, अगर आपको ऐसा करना हो तो इसकी कीमत सिर्फ चार सौ पचास रुपये प्रति एकड़ होगी, जो कि सिर्फ पांच यूरो या पांच यूरो प्रति एकड़ से भी कम है।
What we have seen in India is to put cover crops, if government has to subsidy for the seeds to be thrown into the soil so farmer you're not taking any crop, it is just being used as humus. If you have to do that, it just costs four hundred and fifty rupees per acre, which is just five euros or less than five euros per acre.
ऐसा हर देश कर सकता है।
Every nation can do this. It does not need heavy budgets.
इसके लिए भारी बजट की जरूरत नहीं है।
If you want to do it within two to three years' time, it'll cost a little more money.
अगर आप दो से तीन सालों में ये करना चाहें तो थोड़े ज्यादा पैसे खर्च करने होंगे, लेकिन अगर आप इसे छह से आठ सालों में करना चाहें तो हर देश ये कर सकता है।
But if you want to do it in six to eight years' time, every nation can do it.
ऐसा न होने की सिर्फ एक ही वजह है, एक ही दिशा में संकल्प के साथ काम करने की कमी।
This is not happening only because lack of singular direction and commitment.
बस यही बात मैं आइवरी कोस्ट में COP 15 में सामने लाना चाहूंगा कि ये एक सौ संतानवे राष्ट्र अगर वे इसे इस तरह से देखें कि केवल ऊपरी मिट्टी पर ध्यान केंद्रित किया जाए और इसको लेकर कमिटमेंट हो तो उसमें ज्यादा पैसा नहीं लगेगा, इसमें कोई बहुत बड़ी तकनीक नहीं लगेगी।
That's what I would like to bring to the COP fifteen in uh, Ivory Coast, that these one hundred and ninety-seven nations, if they look at it this way, that a singular focus towards topsoil and a commitment towards that, this doesn't take money, this doesn't take any great technology.
हर गरीब और अमीर देश ऐसा कर सकता है और ऐसा किया जाना चाहिए।
Every nation, poor or rich, can do it and it should be done.
अगर आप इस दुनिया में और आने वाली पीढ़ियों के भविष्य में रुचि रखते हैं, यूएनएफएओ ये कह रहा है कि जो भोजन अभी हम खा रहे हैं,
If you are interested in the future of this world and the future generations, UNFAO goes about to say,
The food that we are eating right now belongs to the unborn child. Yeah.
वो अजन्मे बच्चे का भोजन है।
eating of the food of the unborn child hurts me heart.
अजन्मे बच्चे का भोजन खाना, इससे मेरा दिल बहुत दुखता है।
It feels like we are committing a crime against humanity.
ये ऐसा लगता है मानो हम इंसानियत के खिलाफ एक अपराध कर रहे हैं।
तो बहुत बहुत धन्यवाद सद्गुरु।
धन्यवाद।
सभी श्रोताओं और दर्शकों को भी धन्यवाद। दुनिया भर से लाखों लोग सद्गुरु को फॉलो करते हैं और हमें आशा है कि वो केवल आपके वीडियो को फॉलो करने के बजाय अपने कामों से आपको फॉलो करेंगे। और हम दुनिया भर के सभी लोगों से ये कहना चाहते हैं कि वे इस प्राकृतिक पूंजी यानी मिट्टी का ध्यान रखें, क्योंकि मिट्टी ही जीवन है, मिट्टी ही हमारा भोजन है, हमारी हवा है, पानी की क्वालिटी है, हमारी सेहत की क्वालिटी है और ये उस पौष्टिक भोजन की क्वालिटी भी है जो हम सभी के लिए ज़रूरी है। तो मैं आप सभी को आपकी भागीदारी के लिए धन्यवाद देता हूँ। सद्गुरु आपको आपके दौरे के लिए धन्यवाद।